तो हमारा नेक्स्ट टॉपिक आता है बायोलॉजिकल कार्सिनोजेनेसिस। इसमें जो बायोलॉजिकल एजेंट्स है जैसे बैक्टीरिया, फंगस, पैरासाइट, वायरसेस, ये सब कैंसर करा सकते हैं। तो सबसे पहले जो अपन को इंपॉर्टेंट पढ़ना है वो वायरस के बारे में पूछता है। तो जो वायरस कैंसर कराते हैं उनको क्या बोलते हैं, oncogenic viruses, ठीक है। तो oncogenic viruses दोनों टाइप के हो सकते हैं, डीएनए वायरसेस और आरएनए वायरसेस, ठीक है। डीएनए में एग्जाम्पल है human papilloma virus, Epstein Barr virus, hepatitis B virus, human herpes virus eight eight. RNA virus में आता है hepatitis C virus, human T leukaemia virus type one, ठीक है। तो ये वायरसेस के नाम तो याद होने ही चाहिए, ठीक है। फिर अपन थोड़ी थोड़ी मैकेनिज्म देखते हैं, अपन को क्या क्या देखना, कौन कौन से मैकेनिज्म देखेंगे। एक तो ह्यूमन पेपिलोमा वायरस कैसे कराता है, एक एप्स्टीन बार वायरस कैसे इन्फेक्शन कराता है, और एक अपन ये इसका आरएनए का भी देखेंगे, human T cell leukaemia virus type one, ठीक है। तो ये तीन मैकेनिज्म देखेंगे अपन, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं। ह्यूमन पेपिलोमा वायरस, तो जो एचपीवी होता है वो मेनली इन्फेक्ट करता है इमेच्योर स्क्वैमस सेल को, ठीक है, है ना। लेकिन जो इसका रेप्लिकेशन है मेनली किसमें होता है, maturing and non proliferating squamous cell में, ठीक है। फिर नेक्स्ट आता है मोड ऑफ एक्शन। ये जनरल पॉइंट था इंट्रोडक्शन में। अब मोड ऑफ एक्शन कैसे ये इन्फेक्शन कराता है, कैसे ये oncogenic ट्रांसफॉर्मेशन कराता है। तो क्या होगा, in cancer HPV genome is integrated into the host genome and essential for the malignant transformation. तो जो ह्यूमन पेपिलोमा वायरस का जीनोम है वो इंटीग्रेट हो जाएगा जो होस्ट सेल है उसके उसके जीनोम से, है ना, और उससे उसका मैलिग्नेंट ट्रांसफॉर्मेशन हो जाएगा। फिर उससे निकलेगा, इंटीग्रेशन के बाद क्या निकलेगा, कुछ वो जो जीनोम है उसका वो भी ट्रांसक्रिप्शन ट्रांसलोकेशन होगा उसमें भी, तो उससे क्या होगा कि उसके भी कुछ प्रोटीन सिंथेसिस होगा। तो दो प्रोटीन बनते हैं ई सिक्स और ई सेवन, जो मेनली इफेक्ट करते हैं सेल को और कैंसर कराते हैं। तो सबसे पहले अपन देखते हैं ई सेवन प्रोटीन का इफेक्ट क्या होता है। तो ई सेवन क्या करता है,
तो आरबी जीन के बारे में अपन पहले वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं, वो वो देख लेना, नहीं तो ये समझ में नहीं आएगा, ठीक है। तो क्या करता है, ई सेवन प्रोटीन क्या करेगा, आरबी जीन को इनएक्टिवेट कर देगा, ठीक है। कैसे, E seven protein bind to hypophosphorylated active form of RB gene, RB protein. तो ये क्या कर रहा है, इसने आरबी प्रोटीन से बाइंड हो गया जो हाइपोफॉस्फोराइलेटेड एक्टिव स्टेट में था, जिसने ई टू एफ को पकड़ रखा था, ठीक है। तो उसको उसके साथ बाइंड हो गया और ई टू एफ रिलीज करा देगा, है ना। ई टू एफ रिलीज होगा, ट्रांसक्रिप्शन स्टार्ट होगा और सेल का प्रोलिफरेशन हो जाएगा। तो इसने सबसे पहले क्या किया, आरबी जीन को इनएक्टिवेट किया, तो पहले इफेक्ट से ही सेल का प्रोलिफरेशन चालू हो गया। फिर inactivation of inhibitor of cell cycle, जो इनहिबिट करते हैं सेल साइकिल को, है ना, जिससे सेल प्रोलिफरेशन कम होता है, नहीं होता है, तो वो पी ट्वेंटी वन और पी ट्वेंटी सेवन को इनहिबिट कर देगा। फिर एक्टिवेशन ऑफ साइक्लिन, जैसे कि साइक्लिन ई और ए, ये एक्टिवेट करते हैं इसको, है ना, मतलब साइक्लिन को, जो सेल साइकिल है उसको एक्टिवेट करेंगे, उसको आगे प्रोग्रेशन कराएंगे, तो उसका एक्टिवेशन कर देगा साइक्लिन ई एंड ए, ठीक है। तो ये होगा ई सेवन प्रोटीन का रोल। फिर ई सिक्स का क्या रोल होता है, तो ये टी पी फिफ्टी थ्री से रिलेटेड है। ये क्या करेगा, टी पी फिफ्टी थ्री को इनएक्टिवेट कर देगा। कैसे, E six bind and degrade T fifty three. T P fifty three क्या कर रहा था अपना, वो कर रहा था जैसे सेल में कुछ इंजरी हो गई है या फिर डीएनए डैमेज हो गया है, तो या तो उसका रिपेयर करा दे रहा था या फिर ज़्यादा डैमेज है तो उसका एपोप्टोसिस करा के उसको उसको ख़त्म कर दे रहा था ना, जिससे कि और ज़्यादा इन्फेक्शन या फिर और ज़्यादा कुछ भी आ,
कुछ भी एबनॉर्मेलिटीज़ ना आए, ठीक है। तो E six E six degrade P fifty three ठीक है? और पी फिफ्टी थ्री डिग्रेड हो जाएगा तो degrade Bax a pro pro apoptotic factor तो जो बैक्स जीन को एक्टिवेट कर रहा था बैक्स जीन का सिंथेसिस कर रहा था, वो नहीं होगा, उस वजह से क्या होगा एपोप्टोसिस नहीं होगी। एपोप्टोसिस नहीं होगी तो जो सेल डिफेक्टेड था या फिर जो सेल है उसकी ग्रोथ होती रहेगी, उसका सेल डिवीज़न होता रहेगा। और ये क्या करता है एक्टिवेशन ऑफ़ टीलोमेरेस टीलोमेयर भी जो होता है, वो सेल साइकिल को मतलब बढ़ाने में या फिर सेल को डिवीज़न कराने में मदद करता है। तो टीलोमेरेस जितना ज़्यादा एक्टिव होगा, उतना ज़्यादा सेल डिवीज़न होगा, ठीक है? फिर ये फ्लो चार्ट है। यही अपन ऊपर डिस्कस किया, ये उसका समअप दिया रखा है तो इसको देख लेना, ठीक है कि ये H P V E seven और ई सिक्स क्या करते हैं जेनोमिक स्टेबिलिटी कराते हैं। ई सेवन वाला जो मेनली are we gene से एक्ट करता है और ये पी फिफ्टी थ्री एक्ट करता है और एंड में जेनोमिक स्टेबिलिटी बढ़ जाएगी सेल प्लोरिफेशन बढ़ जाएगा मोर्टलाइजेशन हो जाएगा, ठीक है। ये वाला फ्लो चार्ट से याद कर लेना या फिर यही बना कर जाना, ठीक है। फिर नेक्स्ट आता है एप्स्टीन बार वायरस फिर ये क्या करता है it is a human herpes virus which infect B lymphocyte B lymphocyte को इन्फेक्ट करता है मेनली ठीक है? और क्या क्या कर सकता है? African form of Burkitt lymphoma ठीक है? बर्किट लिम्फोमा के तीन फॉर्म पढ़े हैं अपन ने ध्यान से, ठीक है? वो डब्ल्यू वाली वीडियोस में देख लेना। B cell lymphoma in immunosuppressed individual Hodgkin's lymphoma nasopharyngeal carcinoma gastric carcinoma NK cell lymphoma तो ये इतने सारे कैंसर्स कराता है, ठीक है? फिर अपन आते हैं पैथोजेनेसिस में। तो क्या करेगा? सबसे पहले ईवी अटैच होगा। और इन्फेक्ट करेगा ओरोफेरिंग्स या फिर B lymphocyte by C D twenty one C D twenty one से बी लिम्फोसाइट को क्या किया इसने? इन्फेक्ट किया, ठीक है? तो इसमें दो टाइप के इन्फेक्शन हो सकते हैं, एक productive productive infection productive infection मतलब एक्टिव इन्फेक्शन है, जैसे सीधे जाएगा सेल को किल करेगा और फिर सेल को, जिस सेल को भी होस्ट सेल को जिसने इसने किल किया वो वहाँ से बस्ट होगा और फर्दर इन्फेक्शन कर देगा। पर ये माइनर केस में होता है। ज़्यादातर ज़्यादातर केस में क्या होता है कि लेटेंट इन्फेक्शन होता है सेल जो वायरस है वो सेल के अंदर जाएगा और छुप जाएगा और उसके बाद फिर वो इन्फेक्शन वहाँ मतलब थोड़ा करना बंद कर देगा और और ये वाले काम करते हैं। देखो बताते हैं। इमोर्टलाइजेशन ऑफ़ बी लिम्फोसाइट ये बी लिम्फोसाइट का इमोर्टलाइजेशन करेगा क्योंकि अपना जो बहुत सारे ये जिन मतलब जिनोम को उसके जाके इंटीग्रेट कर देगा और बहुत सारे प्रोटीन सिंथेसिस कराएगा, उससे देखो कैसे इमोर्टलाइज होता है। फिर इससे निकलते हैं दो protein E B N A two और L M P one E B N A two क्या करेगा? साइक्लिन डी को स्टिमुलेट करेगा जिससे कि सेल साइकिल बहुत तेज चले, जी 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 नोट से जी वन में एंटर कर जाए और सेल साइकिल स्टार्ट हो जाए, सेल प्रोलिफरेशन बढ़ जाए। तो ई बी एन ए ने क्या किया? Stimulate cyclin D. E B N A की फुल फॉर्म होती है Epstein Barr nuclear antigen two, ठीक है। फिर आता है L M P one. L M P one मतलब लेटेंट मेम्ब्रेन प्रोटीन वन। तो ये क्या करता है? It act as an oncogene, oncogene की तरह एक्ट करता है ये। Activates N F K beta JAK STAT and signalling pathway. ये सब, ये जो सिग्नलिंग पाथवे है इसको एक्टिवेट कर देगा जिससे कि ग्रोथ होने लगी सेल की। तो increase B cell survival and proliferation करा देगा ये, ठीक है। इससे और ये क्या कराता है? Actively dividing B B cell population is at increase risk of developing developing mutation translocation eight eight और फोर्टीन, आठ और फोर्टीन जो क्रोमोसोम है, एट एंड फोर्टीन क्रोमोसोम, उस उसमें अगर ट्रांसलोकेशन होता है तो अपना कौन सा लिम्फोमा होता है? तो बर्किट लिम्फोमा हो रहा था, ठीक है।
तो जब बहुत ज़्यादा तेज़ तेज़ जो है सेल बी सेल का प्रोलिफरेशन होगा तो ये वाला ये वाला जो डिसऑर्डर है, ये वाला क्रोमोसोमल एबरेशन होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। तो इसमें एम वाई सी जीन जो है ट्रांसलोकेट होता है, फिर उससे एम वाई सी प्रोटीन ज़्यादा बनता है, फिर उससे उनको वो होती है carcinogenesis होती है। तो ये वाली अपन उसमें देख चुके हैं बर्किट लिम्फोमा वाले में, फिर वहाँ देख लेना। फिर इससे क्या होगा, अनकंट्रोल्ड प्रोलिफरेशन हो जाएगा। तो वही इसने क्या किया कि जो ये सिग्नलिंग पाथवे थे उसको एक्टिवेट किया, सेल की ग्रोथ बहुत ज़्यादा करा दी और उस वजह से हो गया। वायरल साइटोकाइन भी यही कराता है कि बी सेल सर्वाइवल और प्रोलिफरेशन को बढ़ाएगा, ठीक है। तो ये ऐसे पैथोजेनेसिस थी, ऐसे काम करता है। फिर नेक्स्ट आता है अपना virus human T cell leukaemia virus type one. तो it is a retrovirus, major target cells are C D four cells, cause T cell leukaemia, ठीक है। Mainly C D four cell को टारगेट करेगा और टी सेल ल्यूकेमिया कराता है। और ये आर एन ए वायरस में अपने आया था, दो अपन डी एन ए वायरस पढ़ चुके हैं, ह्यूमन पेपिलोमा वायरस और एप्स्टीन बार वायरस। अब एक पढ़ लेते हैं अपन ये वाला आर एन ए, ठीक है। इसकी पैथोजेनेसिस क्या है, it is a multi step process. S T L V one infect C D four cell, इसने सी डी फोर सेल को मतलब इन्फेक्ट किया और उसमें क्या कंटेन होता है, S T L V one में होता है एक टैक्स जीन, है ना। तो टैक्स जीन और उसके जो प्रोटीन बनते हैं ना, वही मेन जो कॉज है वो मैनिफेस्टेशन, क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल रहते हैं। जैसे टैक्स प्रोटीन क्या करेगा, required for the viral replication, viral replication की जरूरी हो, जितना ज़्यादा वायरस रेप्लिकेट करेगा उतना इन्फेक्शन करेगा। Activates other gene involve in T cell proliferation and differentiation, और दूसरे जीन को भी एक्टिवेट करेगा जो टी सेल प्रोलिफरेशन और डिफरेंशिएशन कराएंगे, ठीक है। और ये क्या करेगा, in inactivate T P fifty three, P fifty three को इनएक्टिवेट करेगा, जिससे सेल प्रोलिफरेशन बढ़ेगा, जेनेटिक इंस्टेबिलिटी भी बढ़ेगी, ठीक है। तो ये था अपना किसके बारे में, S T L V one. फिर अब नेक्स्ट आता है कि ये डी एन ए और D N A oncogenic virus और R N A oncogenic virus के बारे में डिफरेंस है, ये आ सकते हैं, तो ये देख लेना टेबल, ठीक है। फिर नेक्स्ट आता है बैक्टीरिया। बैक्टीरिया भी कुछ है जो कैंसर कर सकते हैं, जैसे कि Helicobacter pylori, H pylori chronic gastritis कराता है, फिर multifocal atrophy and decrease gastric acid secretion कराएगा, ठीक है। एसिड सिक्रीशन गैस्ट्राइटिस करा के इसने एसिड सिक्रीशन कम करा दिया, जिससे कि ये ये बैक्टीरिया खुद के लिए करता है, बैक्टीरिया सर्वाइव कर पाएगा और ज़्यादा, ठीक है। फिर उससे क्या हो जाएगा, इंटेस्टाइनल मेटाप्लेसिया, गैस्ट्राइटिस हो रहा बहुत ज़्यादा, उसमें अल्सर्स, गैस्ट्राइटिस ये सब होने के कारण उसमें मेटाप्लेसिया हो जाएगा, मेटाप्लेसिया का डिस्प्लेसिया और उसके बाद कार्सिनोमा और एडिनोकार्सिनोमा ऑफ इंटेस्टाइनल टाइप। तो ऐसे करके कैंसर डेवलप कर देगा एच पाइलोरी। तो बैक्टीरिया से भी कैंसर डेवलप होता है। तो नेक्स्ट जो अपना फंगस भी है वो भी कैंसर करा सकते हैं, जैसे इफ्लाटॉक्सिन बी वन जो कि एस्परजिलस फ्लेवस से निकलते हैं, वो हेपेटोसेलुलर कार्सिनोमा करा सकते हैं। फिर कुछ parasite schistosoma causing urinary bladder carcinoma, Clonorchis sinensis ये कराएगा एडिनोकार्सिनोमा बाइल डक्ट। तो ठीक है, ये सब भी कैंसर करा सकते हैं। और ओवरऑल ये oncogenic virus ही इंपॉर्टेंट है, और ये लिख देना पेपर में, उससे हो जाएगा, हम आराम से पाँच नंबर में आएगा तो चल जाएगा, ठीक है। Thank you.